हे विल्केम वेक, आई मोध धर्मेंशर फ्रॉम डियर सेंश्टू, डॉक्र मुकरीन जदेली, मेरे प्यारे दोस्त, आज पता है में क्या दे रहा हूं आपको, बहुत जरूरी, अब तक आप डिमांडिंग में थे, आज में दे रहा हूं, आज आपको वोकैबलरी दे रहा जो डेली यूज में आता है, वह वो कैब दे रहा हूं, जो कन्फूजन करता है, वह वो कैब दे रहा हूं, जो आपके लिए, राइटिंग, स्पिकिंग, हर चीज के लिए, क्रेंबर में, हर जगा काम आएगा, तो आज आप इसको बिना सोचे, समझे, चुपके से याद कर जो काम आएगा, बस देखते हैं कैसे पढ़ना है, एस पेसल वर्ड दिया हूं, अब देखो अटेक, इन्वेड, असॉल्ट, इस सब का मतलब होता है, आक्रमन करना, राइट? इस तो पता है भाई, कि अटेक मतलब आपकरना, इन्वेड आक्रम करना, असॉल्ट आक्रम करन है, रट्टा मारने से काम चलेगा, फैक्ट और कॉंसेप को समझो, हमने कहा अटेक, जब यह व्यक्ती हो, और यह व्यक्ती हो, इन दोनों व्यक्ती को पता है, कि आक्रमन करेगा, तो उस केस में हम अटेक का प्रियोग करते हैं, क्या प्रियोग करते हैं, अटेक का प्रियो आटेक के साथ जैसे एक्जाम्पल दू कि चाइना अटेक्ड ओन इंडिया गलत हो जाएगा चाइना अटेक्ड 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 इंडिया गलत हो जा अपन इंडिया तो भी गलत, जो बोलूँ का सब गलत, सिंपल होगा, चाइना अटैक्ड इंडिया, राइट, तो यह सही हो जागा, तो आपको जानने के अपसकता यह है, कि समझना यह है, कि अटैक क्या वर्ड है, तो अटैक में जब दोनों व्यक्ति आमने सामने हो, तो हम अटैक का प्रता यह है, कि मेरे सामने तो हम जब दोनों व्यक्ति आमने सामने हो आतैक का प्रता है चाइना को टाहिए, उप यह पता है कि इंडिया बड़ागम करेगा इंडियाटू्षमन है तो आतैक कंपर हो बहाँ पर्मालों अपको ust नब तो हम दों इंद बाह वर फ वाता होता है उस केस में आखन करना अटेक का प्रोक लाता है बोलो याद हो और नहीं अगला बड़ है इन्वेट इन्वेट का मतलब क्यों तरहता है रखना था एरिया है अब इस अधरी ऐंना कोई व्यक्ति आया अव्यक्ति फशंग गूस गया बाबर इंडिया पर आकरमन नहीं किया था बाबर इंडिया में आगया था इंडिया था था कि आओ आकरमन करो मिल कर के सब भी बिदे सी जो बाबर को बुलाया गया था यह नहीं बुलाया था तो इंडिया में आया था आने के बाद आकरमन किया था Кोई इन्डिय को भॉंड़ी पर राक्रमन नहीं किया था कि इंडिया बावर दुसमन नहीं इन्यार आने के बावर राक्रमन किया था तो भावर इन्वेडेड, duraver आखिए इन्डिया घर में हुवकर राक्रमन की मोई हुझे बोलते हैं कि आधा है पर फिक प्रेक्ट वोस का नाम है ड्यसल। उसी का नाम है धर्मेंसर के अच्छी सिखाएंगे इंपका शॉलीट थोस। तो हम भुश में इन्वेड हम फिर घर में घूस करके आक्रमान करना को इन्वेड बोलते हैं अगरा सब्द क्या है असॉल्ट असॉल्ट का म फेति इस पर इसनांसे मैंयें इसंस्कु इसनांसिय को आफे यजान व्यक्ति ए ये निरपढ़ाय था को apparaat नहीं किया फिलुड़ चाहिए जय। तो जन देन की क्या पुँझाया हरानी पुँचया तो उसके लिए क्या लगाएं अ ummer. असौल्ट।. असौल्ट तीनों का हींदिस असौल्ट बोलना, असॉल्ट का हिंदी मिले का धावा बोलना, क्या भाई, तो आकमन करना तो है, लेकिन जिससे जन, धन, माल की हानी पहुंचता हो, वहाँ पे हम असॉल्ट का प्रियो करेंगे, बोलो तीनों किलर हुआ कर नहीं हुआ, अटैक, पता है, इन्वेड, आर्म करना, लेकिन मुवाइल नंबर है, मुवाइल नंबर कितने मांक्स का है, कितने डिजिट का है, भाई, मुवाइल नंबर दस डिजिट का है जी, उसमें तेन मांक्स है नहीं तो मांक्स किसो काते है, जो आपके सर्टिफिकेट में आते हैं, हिंदी में बोलते हो कितने अंका है तुमारे, तो ईंग का मतलब में Mars, जो जैसे किसी के Matric में, Inter means, मर्क में कितने उंग आए, कितने Mary. तो जो Certificate पर आपके नौकरी के लिए, आपके गुनभथ़ा को दिखाने के लिए प्रियो करते हैं उसे जुम्ति है MARC, और इडीट क्यों से है? तो इक एक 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 दोस्त करकर जैसे लुँट चार शो इस एक डिजि एक को दोस्त कर्यूट डिजिट है इसे हम लोग अंक बोलते हैं तो डिजिट का मतला एक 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 लेटर एक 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 लेटर एक एक को वोलते हैं अंक बोलते हैं लाइट तो इसे हम बोलते हैं डिजिट और अंक में अंतर हो गया अगर अगर फिंगर और तो अपके हाथ उंगली और उगली पैर का भी एना तो हाथ के उगली पैर के उगली हाथ के उगली पैर के उगली अगर हाथ के उगली है तो फिंगर का प्रियो करो हाथ उगली और पैर के उगली है तो तो का प्रियो करो क्या प्रियो करो तो का हम लोग सब को फिंगर बोलते हैं सर तो आप नहीं नहीं बोलना है आज तक बोलते थे ना आप नहीं बोलना हाथ की उगली को फिंगर बोलते हैं हाथ की उगली को फिंगर बोलते हैं और पैर की उगली को फिंगर नहीं बोलते हैं तो बोलते हैं तो अब रहा का देखा है तो मतला उठा दिया गलत दिया तो का मत हाथ का अंगुठा को थम बोलते हैं, और पैर के अंगुठा को बिग टो बोलते हैं, बिग टो, पैर के अंगुठा को बिग टो बोलते हैं, तो यह सब कोई बड़ा वोकेब नहीं है, वह वोकेब है, कि आपकी प्रेसनाल्टी को इंप्रूब करतेगा, आपके गहर में छोट बर दीन सीखो, बस उटको जाने। ज़रोता है और हर बच्चे को दो, एफ मुझे पता है, पुर्भात में सबको ज़रोता है, इतना शयर कर दो कोmind से हुआएं, हमें दोता हाथ बच्चा फेखकराउंकुete, ऑ moo का उटा, फेखकराऊंगूnew कर दोता है, बच्चे ति इसको बोलो, All right बोलो, Fine बोलो, सब अच्छ मिख्छ है, Good. कोई भी चिज तब्स चीज कोई एक अबसुत मोथ्न है, I'm Good, अच्छ है, Will, कोई Will यक अडभर्भ हो, Will कहीं है, है है पहला, He is writing Will, तो जहांबी वर्व को इस अबसुत कालिफाइ कर्ना हो, विल का प्रियो कर दो, और राइट, मानलो किसी मामले में, किसी चीज में, स्वास के रूप में, किसी चीज में बोलना हो, तो आम बोलतो, I am all right, मतलब हर तरफ से सही है, है ना, fine, fine, I am fine, fine का मतलब एक कोमर बोलताल की भासा हो गया, जो आप fine का प्रियो कर सकते हो, बैसे सारे में आप अच्छा के लिए प्रियोक कर सकते हो, I am fine, I am fine, I am good, I am well, I am all right, तो सारे सेंस नगभग एक्वल होते हैं, अब मैंने सपत लिया कि आपको सिखाऊंगा, सिर्फ ट्रांसलिसन नहीं, सिर्फ उस्पोके नहीं, सिर्फ उस्पोकेन आने के लिए तो वो कैब चाहिए, नहीं तो अंग्रेजी कैसे बोलोगे, यहां पर मने बात किया, देखो च बैंक, शोर, समूद्र किनारा क्या बोलेंगे, शोर, लेकिन पानी का, जैसे मानलो, यह पानी है, यह जल है, तो यहां पर किनारा हो यहां पानी लास्ट कर रहा हो, तो इसको हम बोलेंगे शोर, राइट, अब यहां पर किनारा हो सकता है, यहां पर सुखा जमीन हो गया, य तो इसको बोले है कोस्ट, तो बैंग का मतलब नदी किनारा, ज्यांदेना बच्चे, बैंग का मतलब नदी किनारा, और शोर का मतलब समूदर के जो पानी लास्ट किया ना, पानी लास्ट किया उसके किनारे को शोर बोलते हैं, और समूदर किनारा कोस्ट मतलब जमीन का किनार जमीन जो है जहां लाष्ट किया है यह जमीन खाले सान है उस किनारे कोस्ट कहते हैं और बोर्डर मतलब सीमा जो आपका बोर्डर है सीमा है इसको जो जो बोर्डर पर आर्मी रहती है पुलिस रहती है बोर्डर पुलिस रहती है तो इस बोर्डर को जमीन का जो किनारा होता है सीमा होता है किसी देश का मालोई इंडिया का सीमा हो गया इसको मुझ बोर्डर बोलते हैं राइट तो आप याद हो के साचिस हमने बोला बैंक नदी किनारा शोर शमूतर किनारा कोस्ट समूतर किनारा बोर्डर सीमा लेका अंतर क्या है पानी के किनारे को हम लोग बोलते हैं और समूतर का जमीन का जो किनारा हो गया उसको बोलते है कोस्ट राइट और बो n它ष रा। अगरा च खो रे आर बिम दोन से ही किरंच होता है अब भ해요 हमको बोला बोला है सूरी की किरने अब बताmont लिए कहा है इक रे हिस पिना दोचे क्लुझ गे मीठी है तो छंदरमा किरने और यव मिठी किरने चंदरमा को हम देख सकते हैं, चंदरमा को आप अपनी आखों से तě ढेक सकते हो, इसले रहलों भी महाते हैं, उसे रहींते हैं, लेकिन जिसको अंगरीजी नही आता वो फॉर्य किरने को भीज़ एक बडेता हैं, भी CAN? सिर fedते हैं, त िरोप हो किए झालाव हो तो रे बोलो है याद हो गया अगिंगे जाओ हम ने बोला हायर अब सब का मतलम कि Wik राया होता है इस सारे वस्त हा नतल qué रेंट मतलब किराया फेर मतलब किराया लेकि अंतर किया है भाई तो सर्वेंट अब तुमने सर्वेंट लाया है हायर करके कितने में हायर किया इस नौकर को भाई हजार रुपे में पांच रुपे में तो हायर किया किसी स्टाफ को किसी नौकरी के लिए तो हायर किया है रेंट रूम बस फेयर, बस का किराया, तो सब का मतलब किराया है, लेकि अंतर है कि नहीं, तो आप सिख रहे हो, एक एक वो कैब को सही जगा पर यूज करना, मेरे बच्चे, मैं आपको हर्चिज तरीके से दे रहा हूं, ताकि आपको भुलना जाए, लिखना जाए, सोचना जाए, हर्चि और लेको अजाघ। पिल लो तो यह करते हो उस पील फेल लूग लोगों इस प्राइज में इंडना, उस पम अंए भिखना उसा कहते हैं अ अजाए, ए कोषा स्थ पील मैं रूम मिठर्यत, यह भिष्न भूस करें भूले गए पील मिए लोगों यह फमेंड अस्री पोलेंगे ऑफ्प एफ्जा स्टुपीड फेलो अब रोर थंडर इस अमलतों घरजना गरजना तो जंगल में श मतरल जो और ने तो जंगल में सेर घरजता है तो सटुपीड ब मैलते हैं सटा ओन फिलिय को बंदे है और बादल में अगर बेस्ट तो तो इसको थांडर बोलते, क्या बोलते है? थांडर, यह田 ''κलाव थांडरिंग'' दीजिनः है यही क्लावड थंडरिंग, समय थांडर बोलें और सेर घर बोलिगए, तो रोर बोलें याद हुआ करें, याद हुआ करें? Jalी बोलो, दूसा चीज, आप चाहते हो कि अंग्रेजी पढ़ हूँ, तो आप दिल्ली आजाओ, दिल्ली अब दूर नहीं है, मुखरजी नगर में आप दिल्ली में, आप मेरे से फेस टू फेस के क्लास ओफलाइन कर सकते हो, मैं आफलाइन पहाता हूँ, आप आके दिल्ली में मेरे से गाइडिंस लिसकते हो, प्रस्क्रामूँ से पढ़ सकते हो, आप दिल्ली में आकर के, दिल्ली अब दूर नहीं है, बहुत सो नॉर्म फीस है, उसके साथ साथ आप दिल्ली नहीं आ सकते है, मजबूरी है, तो आप घर बैठे, ओनलाइन क्लास पर सकते हो, आपने मॉइल प बैच चलता है, दो गुंदे का बैच चलता है, तो पूरा बैच आप अपने मॉवाइल पर सकते हैं, एप के तुरू अपने लैप्टॉप पर सकते हैं, तिसरी बात, स्पोकेन करना चाहते हैं, शिर्फ प स्पिकिंग, फाउंडेशन नहीं, तो स्पोकेन के लिए हमने अल पुरे भारत में क्रामती फ्लाना है तो मेरे साथ मिल करके आगे भढ़ना है। झाल झाल